प्लीज लाइक, शेर दिस विडियो और सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चानल रादिका एक सॉफ्ट्वेर कंपिनी में जॉब करती थी वो एक अनाथ है कुछ दिन पहले ही हस्बेन से डिवोस हो चुका था रादिका जॉब ट्रैंसफर करवा लिया विशा कपटनम एक अच्छा सिटी है उसको रहने के लिए अपार्टमेंट टॉप फ्लोर में मिल गया कोरोना की समय से कोई भी उस अपार्टमेंट में नहीं रहते दो साल से काली पड़ा है पर उस अपार्टमेंट से नजारा अच्छा है उस अपाटमेंट का उनर भी एक बुडिया औरत है उन्होंने उस अपाटमेंट को काफी कम किराई में राधिका को दे दिया राधिका को अपाटमेंट अच्छा लगा पुरानी यादे बूलने के लिए सही है जॉब जॉइन कर लिया रात को सामान लगाते समय उसने बादरूम सीलिंग पर एक होल नोटिस किया उस होल को नियूसपेपर से कवर किया हुआ था पर वो नियूसपेपर निकल गया होल दिख रही है रादिका ने भी उस होल को नियूसपेपर से कवर किया और अपार्टमेंट की ओनर को फोन करके बताया, ओनर ने बताये की सीलिंग रिपेर हो जाएगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, रादिका सो रही थी, उसको कुछ डिस्टरबेंज बात्रूम से सुनाई दिया, रादिका को लगा सीलिंग होल में चुबा होंगे, सुब कोई दोगने की आवाज सुनाई दे रहा था, इतनी रात में लास्ट प्लोर की अपार्टमेंट की चपके उपर पॉन दोग रहा है, उसको हिमत नहीं लूआ लाइटॉन करने की, ऐसे ही चारपाई के आख बन करके लेट लेट लेट, बोली देर के बाद चारपाई की उसको हिमत नहीं ही हो रा, लाइटॉन करने का, ऐसा सुबा चार बजे तक चलता रहा, रादिका नहीं सो पाई, उसने अपार्टमेंट की मालिक को फोन में कम्पलेंट किया, अपार्टमेंट मालिक ने बोली, दरो मत बेटी, वो शायद नीचे की फ्रोन में से कोई सामान इदर उदर कर रहा होगा, मैं उस बातरूम की होल को भी जल्दी से रिपेर करवा दूगी, और गुबराने की कोई जरूरत नहीं है, तीसरे दिन रात को रादी का चारपाई पे लेटने में डर रही थी, वो एक बिल्ले को खरित कर लाई, साथ में कोई पैठ होने से अच्छा लगेगा, वो लाइट ओन करके चारपाई में बैटी है, लाइट ओफ करने में बहुत डर रही थी, थोड़ी देर के बाद सो फीर से चारपाई की नीचे से कुछ गसिटने के आवाज आ लही है, इस बार उसकी फाल्टू बिल्ली भी रोने लगे, रादिका को बिल्ली की आवाज बातरूम से सुनाई दे रही थी, बातरूम में जाकर देखने पर, बिल्ली कमोड के अंदर पानी में डूब रही थी, रादिका बिल्ली को तुरंट बाहर निकाल का ड्राई किया, लेकिन बिल्ली बातरूम की कमोड के अंदर कैसे गई, ये बात समझ में नहीं आ रहा था, फिर से वहीं आवाज सुनाई देखने लगा, इस बार आवाज बातरूम से आ रही थी, सीलिंग होल, रादिका देखन नीचे जाकर कार में सुबर तक वेट किया, सुबर जब लोग मॉर्निंग वॉक पे निकलने लगे, उनको देखा, तब जाकर कुछ आराम मिला, अपाटमेंट की मालकिन को फोन लगाई, और रात को उसने क्या क्या देखा, सारा सब कुछ मालकिन को बताया ओ माई गॉड, तुमें भी वो सब कुछ सुनाया, इसका मतलब आपसे पहले जो टेनेंट्स रह चुके थे, उन्होंनों भी सच बताया था क्या, आपको ये विस्परिक्स और सौन्स के बारे में पहले से पता था, आप फिर भी ये अपाटमेंट मुझे किराए में दे दिया, मुझे बताये भी ना सौरी बेटी, मुझे पिछली टेनेंट्स की बातों पर येकीन नहीं हुआ, लेकिन अभी आप बता रहे हो तो, इसका मतलब वो लोग भी सही था अब मैं क्या करूँ, मैं तो एक मिनेट भी इस आपाटमेंट में नहीं रहना चाहती हूँ, मैं काली कर रही हूँ रादिकम अपाटमेंट वेकेट किया, दूसरी अपाटमेंट जो ओफिस के बिलकुल नजदीक है, उसमें जाकर रहने लगी कुछ दिन के बाद, एक फैमिली उनकी बेटी के साथ उस अपाटमेंट में किराय पर आ गया इस बार भी उस अपाटमेंट की मालिक, न्यू टेनेंज फैमिली को कुछ नहीं बताई, अपाटमेंट उनको अच्छा लगा बात्रूम के अंदर सीलिंग होल से रात को आवाजे सुनाई दिया न्यू टेनेंज ने आवाज को इग्नोर किया, चूहा समझ कर रात को ठीक एक बजे, दो बूत, बच्चों की रूप में चारपाई की नीचे से बाहर आया जो बच्ची सो रही थी, उसको जेगाया आतर हमारे साथ खेलोगी? उस बच्ची के साथ सीलिंग होल से एटिक में पहुंच गया काफी देर तक तीनों खेले सुबा, निन नया दोस्तों के बारे में, खीर्थी ने उसकी पापा को बताया कीर्थी चार सार की है, उसको समझ नहीं आया लेकिन उसने जो भी कहा, वो सच था डेली रात को ठीक एक बजे, दोनों बूर कीर्थी के साथ एटिक में खेलने लगा नींद की कमी से कीर्थी की तबियत खराब हो गई, डॉक्टर ने भी चेक किया और बोला की नींद की कमी है, कीर्थी फिर से और एक बार उसकी पापा को समझाया पापा, मैं सच मूल रही हूँ, रात को दो बच्चे आके मुझे खेलनी ले जाते हैं, मैं नहीं सो पाती हूँ इस बार कीर्थी ने जैसे उसकी पापा ने बोलने के लिए बताया, वैसे ही दोनों बूतों को बताया और वो बूत चला गया, दूसरा दिन भी ऐसे ही हुआ तीसरा दिन जब कीर्थी ने ये कहां की, मैं बिमार हूँ, मैं आपके साथ नहीं केल पाऊंगी इस बार दोनों बूत गुसा होकर कीर्थी को अटिक में ले गया और मार कर खा गया सुबा कीर्थी नहीं दिखाई दिया कीर्थी की ममी पापा बहुत डूढने के बाद पोलिस को कंप्लेंड किया पोलिस ने भी बहुत डूढ़ा अपाट्मेंट में एटिक में जा कर देखा कीर्थी की ड्रस मिला लेकिन कीर्थी नहीं पोलिस भी कुछ नहीं पता लगा पाया कीरती की पैरेंस बहुत रुया और कीरती की पापा को याद आया कि कीरती ने दो दोस्त के बारे में बता रही थी अपार्टमेंट की मालकिन को फोन लगाया बहुत रिक्वेस्ट करने पर रादिका जो इस फैमिली से पहले उस अपार्टमेंट में रह चुकी थी रादिका के फोन नंबर दे दिया रादिका से बात करने पर रादिका ने भी उसकी सारी experience उस apartment का है बताया तब जाके इन दोनों को समझ में आ गया ये एक haunted apartment है और भूतों ने खीर्थी को ले गया उन लोग भी apartment छोड़ कर चले गये और पोलिस को बताया पोलिस ने भी अटिक के अंदर छोटे छोटे पॉड़ी पीसिस को पाया जो चूओ ने खाकर छोड़ा है फोरेंसी गलाप में टेस्ट के लिए बेजा ये confirm हुआ कि वो छोटे छोटे बॉड़ी पाड्स खीर्थी का है पोलिस ने घर की मालकिन को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया हमेशा के लिए उस apartment को सीज कर दिया गया अगर घर की मालकिन किराई पे देने से पहले apartment के बारे में बता दिया होती तो इस family apartment में ट्रेंट पर नहीं आता कीर्थी का भी माउट नहीं होना था पर पैसों की लालेज में बुढिया औरत बीना बताएं apartment को किराए पर दे दिया उस कहानी यही समाप्त होती है फिर दूसरे नए कहानी से दुबारा मिलेंगे प्लीज कहानी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करना और कॉमेंट सेक्शन में भी सजेशन जरूर मेंशिन करना तब तक जय हिए